हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप pvc aadhaar card order कर सकते हैं, यानी कि अपने एड्रेस पर plastic वाली aadhar card कैसे मंगवा सकते हैं। ये aadhar card देखने में एटीएम की तरह लगता है, जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा एटीएम कार्ड की तरह दिखने वाला ये aadhar card मैंने लगभग 15 से 20 दिन पहले ऑर्डर किया था और ये सक्सेसफुली मेरे घर तक डिलीवर हो गया है स्पीड पोस्ट के थ्रू। अब आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने लिए pvc aadhaar card order कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सारा कुछ बताने वाला हूं। वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखते रहिए। चलिए आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं।
इसके लिए आपको गूगल पर सर्च करना है aadhar card. जैसे ही आप इसे सर्च करते हैं आपके सामने एक लिंक मिलेगा U I D A I dot gov dot in, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करते हैं आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा और इस पेज में लिखा है, इसे मैं जूम करके आपको दिखा देता हूँ, अब घर बैठे ऑर्डर करें आधार pvc card. इसके लिए मात्र आपको पचास रुपये शुल्क पे करने होंगे। एंड जैसे ही आप पेमेंट प्रोसेस कंप्लीट करते हैं स्पीड पोस्ट के थ्रू आपके घर तक आपके जो aadhar card में एड्रेस है उस एड्रेस पर ये aadhar card डिलीवर होगा। दोस्तों, इसके लिए आपको यहाँ पर लिंक पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा। इस पेज में आपके सामने यहाँ तीन तरह का ऑप्शन मिलेगा इसे ऑर्डर करने के लिए। पहला है aadhar card, aadhar card का नंबर के थ्रू, एंड दूसरा है वर्चुअल आईडी के थ्रू, तीसरा है एनरोलमेंट आईडी के थ्रू, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं। तो हम आधार नंबर के थ्रू इस ऑर्डर को कंप्लीट करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर अपना आधार नंबर इंटर करते हैं। दोस्तों, ये pvc aadhar card आपके एड्रेस तक डिलीवर होने में लगभग 15 से 20 दिन का समय लग जाता है। अब यहाँ पर आपको ये कैप्चा फिल करना है। जैसे आप कैप्चा फिल करते हैं इसके बाद आप यहाँ पर सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे यदि आपका मोबाइल नंबर इस आधार नंबर से लिंक है तो। यदि नहीं है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है my mobile number is not registered, इस पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर, कोई भी मोबाइल नंबर जिस नंबर पर आप ओटीपी चाहते हैं इंटर करेंगे। चलिए अब हम यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर इंटर कर लेते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं मैं इंटर कर लिया हूँ अपना mobile number and send OTP पर अब आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस ओटीपी पर क्लिक करते हैं सेंड ओटीपी पर, आपके इस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। इसके लिए आपको 5 से 10 सेकेंड वेट करना है। जैसे ही आपके पास ओटीपी आ जाता है आपको ओटीपी यहाँ पर इंटर करना है। जैसा कि आप देख सकते हैं ओटीपी हमारा आ चुका है। अब इस नंबर को हम यहाँ पर इंटर करेंगे ओटीपी को और सबमिट करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर ओटीपी इंटर कर लेते हैं। ओटीपी है हमारा three nine five four two eight.
तो अब हम देख सकते हैं यहाँ पर ओटीपी इंटर कर लिए हैं। अब टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे, यानी कि क्लिक करेंगे यहाँ पर एंड यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस फॉर्म को सबमिट करते हैं, इस ओटीपी वगैरह को सबको कंप्लीट करके सबमिट करते हैं, आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको पेमेंट करना है, तो पेमेंट के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है मेक पेमेंट पर। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपको पेमेंट करने का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको यहाँ पर तीन तरह का ऑप्शन मिलता है, card, net banking and UPI. तो हम कार्ड के थ्रू करेंगे, तो कार्ड पर क्लिक किए एंड यहाँ पर अपना कार्ड डिटेल फिल करते हैं। यहाँ पर हम अपना कार्ड नंबर इंटर किए, कार्ड का एक्सपायरी डेट यहाँ इंटर किए एंड यहाँ पर सीवीवी कोड। अब यहाँ पर जो कार्ड में नाम है उस नाम को इंटर किए एंड यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक किए। अब ये जो नंबर है मेरे अकाउंट में दूसरे मोबाइल पर है, तो उस मोबाइल पर एक ओटीपी आया होगा, उस ओटीपी को मैं यहाँ पर इंटर करूँगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ चुका है। अब उस ओटीपी को मैं यहाँ पर इंटर करूँगा। यदि आपका मोबाइल नंबर इसी बैंक अकाउंट से लिंक है और इसी मोबाइल में है तो वो ऑटोमेटिकली वो समझ जाएगा एंड फिल कर लेगा, लेकिन हमें यहाँ पर मैनुअली फिल करना होगा ओटीपी को। तो चलिए मैं यहाँ पर ओटीपी इंटर करता हूँ। ओटीपी इंटर करने के बाद आपको यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करते हैं आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली हो गया है और हमारे अकाउंट से पैसे कट गए हैं। एंड यहाँ पर आपके सामने एक मैसेज शो हो गया कि पेमेंट सक्सेसफुल, कॉन्ग्रेचुलेशंस। एंड अब आपको यहाँ पर पेमेंट का रिसिप्ट पूरा मिल जाएगा। यहाँ पर सारा कुछ डिटेल्स आपको देखने को मिलेगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं पेमेंट डेट एंड टाइम लिखा है 11 फरवरी 2021। यहाँ पर मैसेज भी आ गया है और यहाँ पर एसआरएन नंबर भी हमको मिल चुका है, ट्रांजैक्शन आईडी भी मिल गया है, अमाउंट भी यहाँ पर शो हो रहा है कितने अमाउंट कटे हैं। एंड यहाँ पर आपका ट्रांजैक्शन स्टेटस भी सक्सेस दिखा रहा है। अब यहाँ पर आपको एसआरएन नंबर को कॉपी करके रख लेना है। ये इन फ्यूचर काम आएगा जब आपको ट्रेस करना होगा अपना स्टेटस कि आपका जो pvc card है वो कहाँ है, तो इसके लिए आपको ये एसआरएन नंबर का ज़रूरत पड़ेगा। तो चलिए मैं इसे स्क्रीनशॉट लेकर रख लेता हूँ। यहाँ पर आप चाहें तो डाउनलोड भी कर सकते हैं इस रिसिप्ट को। चलिए अब इसका स्टेटस चेक करते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है चेक स्टेटस पर एंड यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर आधार नंबर इंटर करना है, जिस भी आधार नंबर को आप पीवीसी के फॉर्म में मंगाना चाहते हैं। तो इसका आधार नंबर इंटर करने के बाद आपको यहाँ पर कैप्चा फिल करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर यदि आपका मोबाइल नंबर लिंक है तो सेंड ओटीपी करेंगे, नहीं तो यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर इंटर करेंगे। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद आप सेंड ओटीपी पर क्लिक कीजिए एंड आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर इंटर करना है। जैसे आप ओटीपी इंटर करते हैं आपको टर्म्स एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना है एंड सबमिट पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने pvc card का स्टेटस आ जाएगा। यहाँ पर लिखा है रिक्वेस्ट रिसीव्ड, रिक्वेस्ट डेट यहाँ पर आप देख सकते हैं एंड यहाँ पर लिखा है your request for PVC card has been received and it is under process.
दोस्तों उम्मीद है कि आपको यह वीडियो जरूर पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करके लेटेस्ट वीडियो से अपडेट रहने के लिए नोटिफिकेशन आइकन को जरूर दबाइए। वीडियो पूरा अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से मिलते हैं किसी नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए Jai Hind, जय भारत।